पुराने से पुराने दाग धब्बे, झाइयाँ, पिगमेंटेशन के लिए आज मैं बहुत अच्छी रेमेडी लेकर आई हूँ, जो कि मेरी सब्सक्राइबर ने इसको ट्राई किया है और उन्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला है। तो देखिए, मैं कोई सी भी रेमेडी लाती हूँ तो पहले जो है ट्राई करती हूँ, या तो मैं खुद से ट्राई करती हूँ या मेरी कोई सब्सक्राइबर इसको ट्राई करती है या फिर मेरा कोई रिलेटिव इसको ट्राई करता है। उसका जो रिज़ल्ट होता है वो मेरे साथ शेयर करते हैं, तभी आप लोगों के साथ मैं वीडियो को शेयर करती हूँ। और इसका जो रिज़ल्ट है बहुत अच्छा है और बहुत ही जल्दी जो है आप अपने दाग धब्बों को रिमूव कर लोगे। देखिए, आपकी शादी करीब है या फिर आपको कहीं शादी में जाना है तो आप अपने फेस को जो है चमका सकते हैं, यानी कि आपके फेस पर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है या फिर आपकी स्किन पर जो है सनबर्न की प्रॉब्लम हो गई है, तो आप जो है आज से ही इसको कंटिन्यू यूज करना स्टार्ट कर दें। तो आप देखोगे जब तक आपकी शादी होगी या फिर जब तक आप कहीं भी पार्टी सार्टी में जाओगे तब तक जो है आपका स्किन जो है, आपका जो चेहरा है बहुत अच्छे से क्लीन हो चुका होगा। तो इससे कैसे आपको ट्राई करना है वो मैं आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ, कैसे आप इसको बनाओगे, कैसे आपको क्या-क्या इसमें यूज करना है, तो वो सब मैं इस वीडियो में बता दूंगी। घबराना नहीं है क्योंकि मैं जो भी इंग्रेडिएंट्स लेकर आई हूँ सभी किचन से लेकर आई हूँ, ऐसा कुछ नहीं है मैं ऐसी कोई ऐसी रेमेडी नहीं लाती हूँ जो कि उसमें इंग्रेडिएंट्स आपको ना मिले, यानी कि कोई भी चीज़ आपको जो है बाहर से लाने की ज़रूरत पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। सभी जो है आपकी किचन में इजीली मिल जाएंगे। तो चलिए मैं बताती हूँ कि आपको इस रेमेडी के लिए क्या-क्या चीज़ लगने वाली है। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो आपको अच्छी लगे और आपको रिज़ल्ट अच्छा लगे, यानी कि आपको रिज़ल्ट अच्छे से मिले, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बता देती हूँ आपको कि आपकी स्किन पर किसी भी तरह का कोई भी निशान है, पिगमेंटेशन है, तब भी जो है आप इसको यूज कर सकते हो। या फिर आपका चेहरा जो है, यानी कि आपके चेहरे पर निशान नहीं है, आपका चेहरा का जो कलर है वो डाउन हो गया है, तब भी आप इस रेमेडी को यूज कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है और इससे जो है आपको बहुत ही जल्दी, यानी कि एक से दो हफ्ते में ही आप देखोगे आपका जो फेस है बहुत अच्छे से क्लीन हो चुका होगा। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको इस रेमेडी के लिए क्या-क्या चीज़ लगने वाली है। तो सबसे पहले आपको क्या लेना है, आपको एक बाउल लेना है। देखिए, हम नेचुरल तरीके से जो है एक डिटेन बनाएंगे जो कि नेचुरल तरीके से होगा। वैसे तो कॉस्मेटिक एक से एक मिल जाएंगे आपको, लेकिन उनकी जो कॉस्ट होती है, उनकी उनके जो प्राइस होते हैं बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आज हम जो है घर पर ही नेचुरल तरीके से जो है डिटेन बनाएंगे और उसका जो रिज़ल्ट होगा ना, बिल्कुल कॉस्मेटिक डी की तरह ही आपको मिलने वाला है। लाइव मैं अपने फेस पर आपको करके दिखाऊँगी। देखिए, अब ये कमेंट मत करना कि दी आपका फेस ऑलरेडी क्लीन है, ऐसा कुछ नहीं, मेरे फेस पर भी प्रॉब्लम है, लेकिन आपको कैमरे में शो नहीं हो रही है। लेकिन आ, जी हाँ मैं भी ऐसी रेमेडी यूज़ करती हूँ, तभी मेरा जो फेस है अच्छे से मेंटेन रहता है। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको डी टेन कैसे बनाना है। तो सबसे पहले आपको लेनी है एक बाउल और उसमें आपको लेना है टमाटर। देखिए टमाटर का जूस लेना है। टमाटर में नेचुरल जो ब्लीच एजेंट होता है, यानी कि नेचुरल ब्लीच का जो प्रॉपर्टीज़ होती है वो पाई जाती है और इसमें जो है विटामिन सी होता है। बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। दूसरी चीज़ हमें जो लेनी है, ग्रीसलिन लेनी है। देखिए, ग्रीसलिन इसलिए लेनी है क्योंकि सर्दी का मौसम है और ग्रीसलिन हमारे लिए बहुत ही बेस्ट है हमारी स्किन के लिए। हमारे फेस पर एक नेचुरल ग्लो लेकर आता है, साथ ही साथ हमारे जो फेस की रंगत है उसको निखारता है। तो आपको यहाँ पर आधा चम्मच के करीब जो है ग्रीसलिन लेनी है और इसमें जो आपको तीसरी चीज़ लेनी है वो है कॉफ़ी पाउडर। जी हाँ टू रुपीज़ वाला पाउच ले रही हूँ मैं यहाँ पर। आपके पास जो भी ब्रांड की कॉफ़ी है यहाँ पर आपको ले लेना है। देखिए, कॉफ़ी में जो है कैफीन होता है और कैफीन हमारी रंगत को बहुत अच्छे से निखारता है, हमारे दाग धब्बों को बहुत अच्छे से लाइट अप करता है। तो यहाँ पर जो है आपको कॉफ़ी लेना है। पूरा का पूरा पाउच आपको इसमें ऐड कर लेना है और इसमें आपको और कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए हाँ इसमें एक चीज़ मैं और ऐड करूँगी, क्यों बहुत सारे कमेंट्स मेरे पास ये आते हैं कि हमारे फेस पर जो है ग्लो नहीं है, हमारे फेस पर आपकी तरह ग्लो नहीं करता है, तो आपको क्या लेना है, इसमें लेना है विटामिन ई का कैप्सूल। देखिए, नहीं है आपके पास तो यहाँ पर जो है नारियल का तेल भी आप ऐड कर सकते हो या फिर बादाम का तेल भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर विटामिन ई का कैप्सूल ऐड कर रही हूँ। ठीक है, इसमें जितना भी लिक्विड है अच्छे से मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अच्छे से फिर से हम जो है इसको मिक्स करेंगे और इसको जो है अपने फेस पर हमें लगाना है और आपको इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से आपको इस तरीके से अपने फेस पर लगाना है। थोड़ा लिक्विड ही है लेकिन लिक्विड ही हमें चाहिए, लिक्विड है लेकिन हमें लिक्विड ही चाहिए। तो इस तरीके से आपको जो है इसको लगा लेना है। देखिए, इसका लगाने का तरीका बहुत अलग है। प्लीज़ वीडियो को फुल देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना। तो इस तरीके से आपको इसको लगा लेना है, फुल फेस पर आपको लगाना है। आप चाहे तो ब्रश से भी लगा सकते हैं। इस तरीके से फुल फेस पर आपको इसको कवर कर लेना है अपने फेस को इससे।
देखिए, बहुत अच्छे से काम करेगा आपके फेस का कलर कैसा भी है, यानी कि डल है बहुत ज़्यादा या फिर आपके फेस को जो है आ, मतलब आपको लगता है कि आपके फेस पर बहुत सारे ऐसे निशान हैं जो कि आपने बहुत कुछ यूज़ किया है लेकिन नहीं जा रहे हैं। देखिए एक बार में कुछ नहीं होता है लेकिन हाँ इस डिटेन को आप करोगे एक बार में आपका जो मैल है गंदगी है और जो दाग धब्बे हैं वो धीरे धीरे तो लाइट अप होंगे ही लेकिन जो मैल गंदगी है वो अच्छे से रिमूव हो जाएँगे एक ही बार में। आप कहीं भी शादी पार्टी में जा रहे हो इस तरीके से आप कर सकते हो। या फिर आपकी शादी करीब है और दाग धब्बे बहुत ज़्यादा है तो आपको इस तरीके से लगाना है। और जी, इसको आपको कंटिन्यू नहीं लगाना है, हफ़्ते में दो या फिर तीन बार इसको लगाना है। इस तरीके से आपको अप्लाई कर लेना है। इस तरीके से आपको लगाना है और लगाकर कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए आपको अपने फेस को ऐसे ही रहने देना है। जी हाँ और फिर उसके बाद आपको क्या करना है वो मैं आगे आपको बताऊँगी। और जो लिक्विड आपका बचा है, यानी कि जो डिटेन आपका बचा है, उसको आपको फेंकना नहीं है। आगे हम जो है इसको यूज़ करने वाले हैं। तो चलिए फिर मिलती हूँ दस से पंद्रह मिनट के बाद। तो देखिए पंद्रह मिनट कंप्लीट हो गए हैं और अब मैं बताऊँगी आपको क्या करना है। तो देखिए जो लिक्विड आपका बचा था वो आपको फिर से अपने फेस पर जो है इसको ट्राई करना है इस तरीके से, क्योंकि जो हमारा लिक्विड है वो मतलब जो हमने अपने फेस पर लगाया था वो थोड़ा ड्राई हो गया था। तो इस तरीके से आपको इसको लगाना है। आप अपने हाथों से भी लगा सकते हो, अच्छे से इसको लगाना है। फिर हम इसकी करेंगे मसाज। जी हाँ, आपको मसाज भी करनी है इसकी। और मसाज कितनी करनी है, दस से बारह मिनट कम से कम आपको इसकी मसाज करनी है। देखिए मैं गारंटी देती हूँ, आप इस तरीके से इसको करते हो तो आपको ना ही फेशियल की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही कोई ब्लीच की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपको कोई एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। इस तरीके से आपको करना है। आप देखोगे आपकी स्किन बिल्कुल बेबी सॉफ्ट की तरह मतलब लगेगी आपको, बहुत अच्छे से आपकी स्किन सॉफ्ट बनेगी, मुलायम बनेगी और चमकदार बनेगी, आपकी स्किन बहुत अच्छे से निखर कर आएगी। तो इस तरीके से आपको इसको करना है और हल्के हल्के से अपने फेस पर जो है आप मसाज करनी है। जैसे कि मैं कह रही हूँ वीडियो में आप देख सकते हो और रिज़ल्ट मैं आपको आपको जो है लाइव दिखाने वाली हूँ। जी हाँ, मैं आपको दिखाऊँगी कि कितना अच्छा जो है इसका रिज़ल्ट मुझे मिला है। इस तरीके से आपको करना है बहुत अच्छे से।
इस तरीके से मसाज करनी है और तो देखिए यहाँ पर हमारी मसाज जो है कंप्लीट हो गई है और अब जो है मैं आपको रिज़ल्ट दिखाती हूँ। बहुत अच्छे से जो है रिज़ल्ट मुझे मिला है। मैं भी अपने फेस को वॉश करके आऊँगी। तो आप देख सकते हो बहुत अच्छे से स्किन जो है ग्लो कर रही है, चमक रही है। तो इस तरीके से आपको इस जो है डिटेन को यूज़ कर चलिए मैं अपने फेस को धोकर आती हूँ और आपको दिखाती हूँ अपना फाइनल रिज़ल्ट।
कर लेना है।
तो देखिए मैं अपने फेस को धोकर आ गई हूँ और मैंने अपने फेस को जो है ड्राई कर लिया है और आप मेरे फेस पर ग्लो देख सकते हो बहुत अच्छे से। यहाँ पर मैंने अभी तक अपने फेस पर कुछ भी नहीं लगाया है, अपने फेस को वॉश किया है और यहाँ पर जो है आप ग्लो देख सकते हो। यहाँ पर मैंने कोई हाईलाइटर यहाँ पर यूज़ नहीं किया है और ना ही कुछ भी यहाँ पर अभी तक नहीं लगाया है। इस तरीके का ग्लो, इस तरीके का निखार आपको भी चाहिए तो आप इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं और वीडियो आपको अच्छी लगे और इस रेमेडी से आपको जो है ज़रा सा भी फ़ायदा हो, यानी कि ज़रा सा भी रिज़ल्ट आपको मिले तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना। तो चलिए मैं फिर मिलती हूँ ऐसे ही प्यारी प्यारी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।